देखूं मैं तुम्हें देखूं या कुदरत के नज़ारे, मुश्किलों में है ये दिल मेरा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vikram Kumar और आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो एक बुक के बारे में बात करेंगे। इस बुक का नाम है Think and Grow rich. मैं इसके बारे में कुछ भी बताऊं उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि RedoWrite क्या है। वैसे तो RedoWrite बस एक छोटा सा चैनल है, यूट्यूब चैनल है, लेकिन मेरे लिए मेरे लिए RedoWrite कोई नाम नहीं, कोई इंसान नहीं। RedoWrite एक सोच है, एक प्रयास है, एक ब्रांड है। RedoWrite मार्केट का सबसे बड़ा ब्रांड है। आप देख रहे हैं RedoWrite और RedoWrite में आपका स्वागत है। आइए अब हम अपने ओरिजिनल टॉपिक की शुरुआत करते हैं। हम आज बात करेंगे इस बुक की। आज अभी जिस बुक को मेरे आप हाथ में देख रहे हैं, लाखों लोग इस बुक को खरीदते हैं, उसे पढ़ते हैं। इस बुक का नाम है Think and Grow rich. इसे लिखे हैं Napoleon Hill ने। इस, इसका मतलब ये हुआ कि सोचो और अमीर हो जाओ। ये बुक जो दावा करता है वो दावे बहुत चौंकाने वाले हैं। यहाँ पर पहले हम बुक का इंट्रोडक्शन देखते हैं, इनके दावे को देखते हैं। सबसे पहले तो ये भी जानना ज़रूरी होता है कि अगर हम किसी किताब को पढ़ें तो क्यों पढ़ें और कौन इस किताब को पढ़ सकता है, किसके लिए ये किताब लिखी गई थी। तो ये सारी बातें का जवाब मैं कोशिश करूँगा कि आज आपको दूँ। जैसा कि कोई भी बुक की जब हम शुरुआत करते हैं तो हमारा सबसे पहला काम ये होना चाहिए कि हम उस बुक के ऑथर के बारे में पढ़ें, उस बुक का मेन थीम के बारे में पढ़ें। तो यहाँ पर सबसे लास्ट में इस बुक का थीम लिखा हुआ है, उसे हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है। इस बुक के सबसे पीछे में लिखा हुआ है, both poverty and riches are the offspring of thought. एक महान विचार से इस बुक की शुरुआत करी गई है, आप ऐसा कह सकते हैं। यहाँ कहा गया है कि गरीबी और अमीरी दोनों सोच के उपज हैं।
मतलब कहने का तात्पर्य इस बात से है कि अगर आप सोच लें तो आप अमीर हो सकते हैं और अगर आप सोच लें तो आप गरीब भी हो सकते हैं। यहाँ सोच की शक्ति के बारे में वर्णन किया गया है कि अगर कोई इंसान ठान लेता है तो वो वो कर सकता है जो वो करना चाहता है, और अगर कोई इंसान के मन में हार बैठ गया है तो फिर उसको कोई जिता भी नहीं सकता है, वो हार जाएगा। इस किताब को 1937 में पब्लिश कर दिया गया था, मतलब 1937 में। आज इस किताब को लगभग 100 साल होने को जा रही है। भारत में नहीं लिखी गई थी ये किताब, इस किताब को अमेरिका में पब्लिश किया गया था। अब आप समझ सकते हैं इस किताब की सक्सेस स्टोरी को कि एक किताब जो लगभग आज से 100 साल पहले लिखी गई थी और आज भी वो किताब इतनी फेमस है, तो कुछ तो बात रही होगी उस किताब में। इसके लेखक हैं think and grow Hill, sorry sorry इसके लेखक हैं Napoleon Hill. ये किताब है Think and Grow Rich और ये बुक दावा करता है कि ये एक self-help book है। अगर आपका कुछ लक्ष्य है कि मुझे ये चाहिए तो ये बुक कहता है कि तो फिर ये आपके लिए ही लिखी गई है। इस बुक में इस बुक में कहा गया है कि लाखों लोगों ने इसे खरीदा है और अपनी ज़िंदगी को बदला है। बहुत सारे लोग इस बुक के साथ एक्सपेरिमेंट किए हैं और उनका कहना है कि जो भी व्यक्ति इस बुक में बताए गए कुछ सीक्रेट हैं, अगर उनको फॉलो करता है तो डेफिनेटली वो सक्सेस होगा। शुरुआत में जब ये बुक को लिखी गई थी तब इसका मॉडल इसी तरीके का नहीं था, तब ये किसी अन्य तरीके से लिखी गई थी और आज के समय में इस बुक को एक अलग तरीके से लिखा गया है। सॉरी, लिखा तो उसी तरीके से गया है, बट इसमें कुछ नए एडिशन किए गए हैं, नई चीज़ों को ऐड किया गया है, कुछ चीज़ों को एडिट किया गया है। और जो यहाँ एडिट किए हैं उसमें से एक नाम बिल हार्टले है और दूसरा नाम एन हार्टले है। दोनों ने मिलकर इस बुक को एडिट किया है। पूरी किताब तो मैं अभी नहीं पढ़ा हूँ, केवल मैं इसके पहले चैप्टर को कंप्लीट किया है, जिसमें कि बताया गया है कि पूरे बुक में किस तरीके से हमारे सामने फैक्ट रखी गई हैं, बातें रखी गई हैं, क्या इस बुक का पूरा थीम है, वही सारी चीज़ें बताई गई हैं। और मेनली हमारी चैप्टर जो है वो सेकेंड चैप्टर से शुरू होती है। हमारी कहानी जो शुरू होगी एक्चुअल इस बुक में जो कहने का उद्देश्य है वो सेकेंड चैप्टर से शुरू होता है। टोटल सोलह चैप्टर है।
तो मैं आपको बताऊं कि इसमें कौन-कौन से चैप्टर हैं, उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि Napoleon Hill, इस इंसान को जो मैं, मैं ये इंसान, ये जो इंसान आप देख रहे हैं इस पेज पर, यही व्यक्ति है Napoleon Hill. कहते हैं कि इस किताब को लिखने में Napoleon Hill ने अपने ज़िंदगी का 20 साल लगा दिया था। कोई व्यक्ति केवल एक किताब को लिखने में 20 साल लगा रहा है तो उसके अनुभव कितने बड़े होंगे आप समझ सकते हैं। तो इस बुक की शुरुआत जो करी जाती है एक विचार से करते हैं। ये विचार Napoleon Hill के ही हैं जिन्होंने इस किताब को लिखा है। उनका कहना है, Neglecting to broaden their view has kept some people doing one thing all their lives. मतलब बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे कि वो आज जिस स्थिति में हैं कल भी आपको वो उसी स्थिति में मिलेंगे। जो काम वो आज कर रहे हैं वही काम आपको कई साल बाद भी करते हुए मिलेंगे। और उसकी जो इकोनॉमिकल स्टेटस आज बनी हुई है समाज में, आगे आने वाले समय में भी उसका इकोनॉमिकल स्टेटस वही बना रहता है। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि व्यक्ति अपने विचार को, अपनी सोच को बढ़ाता नहीं है, उसको अपने दृष्टिकोण को बड़ा नहीं करता है। वो पहले से सब कुछ सम, कुछ चीज़ों को मान लिया है और उसी को अब मान करके बैठा हुआ है कि यही सच है, इसके अलावा इससे बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता। वो नए विचार को सुनने को तैयार नहीं है, समझने को तैयार नहीं होते हैं। तो हमें अपनी सोच को बढ़ानी चाहिए, नए विचार को जानने चाहिए, ऐसा Napoleon Hill कहते हैं। तभी हम वो कर सकते हैं जो हम करना चाहते हैं। अपने विचारों को फिक्स नहीं करना है, बल्कि उसे और भी महान बनाना है। कोई विचार सबसे महान नहीं होता, किसी समय के लिए कोई विचार सबसे महान हो सकता है, पर उससे भी महान विचार हो सकते हैं। तो हमें अपने दिमाग को हमेशा खुला रखना है ताकि हमें अगर कुछ नई चीज़ें जानने को मिल रही हो तो हम उसे समझें, उसे समझने की प्रयास करें, वो कितना सही है, वो कितना गलत है, इस पर विचार करें। यही बात Napoleon Hill कहना चाहते हैं।
और यहाँ पर फिर हमें चैप्टर के बारे में बताया गया है कि सबसे पहला चैप्टर है the secret of success. Actual में इस द सीक्रेट ऑफ सक्सेस में ये बताया गया है कि पूरा चैप्टर किस बारे में है और कैसे सारी चीज़ें प्रेजेंट करी गई है, क्यों ये बुक आपको पढ़नी चाहिए, कैसे आपको ये बुक पढ़नी चाहिए, जो भी आपके मन में इस बुक से रिलेटेड सवाल आ सकते हैं उसका आंसर किया गया है। दूसरे चैप्टर में बताया गया है कि थॉट्स आर थिंग्स, मतलब सोच भी कुछ चीज़ होती है। जैसा कि इस बुक में लिखा भी हुआ था, जब मैंने बताया था कि यहाँ पर जो इस बुक का इंट्रोडक्शन दिया गया है तो उसमें कहा गया है कि अगर कोई इंसान सोच ले तो वो अमीर बन सकता है और अगर कोई इंसान सोच ले तो वो गरीब भी बन सकता है। तो यहाँ पर उसके बारे में ही बताया गया है। तीसरे नंबर में फिर डिज़ायर के बारे में बताई गई है, इच्छा, कि यहाँ पर कहा गया है कि कोई भी अचीवमेंट की शुरुआत वहाँ से होती है जब आपके मन में पहली बार कोई इच्छा आती है। सबसे पहले कोई इंसान सोचता है कि हमको ये करना है, फिर जा कर के वो अचीव होती है। और इस तरीके से टोटल 16 चैप्टर हैं। ये 16 चैप्टर 320 पेजेस में कवर किए गए हैं, यानी कि टोटल 320 पेज में इस पूरी किताब को लिखी गई है। इस किताब में एक बहुत ही बेहतरीन लाइन, जैसा कि आपने सुना कि कहा गया कि अगर आप ठान ले तो आप वो कर सकते हैं जो आप चाहते हैं, और अगर आप ठान ले तो आप वो भी कर, तो आपके साथ वैसा भी होगा जो आप नहीं चाहते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए कि आपने सोच लिया कि मैं तो जीत ही नहीं सकता, तो इस कंडीशन में आप जीतोगे ही नहीं। किसी महान व्यक्ति ने कहा है कि जीतता वो नहीं है जो बहुत शक्तिशाली होता है, जीतता वो भी नहीं है जो बहुत बुद्धिमान होता है, जीतता वो भी नहीं है जो बहुत बड़ा है, जीतता वो है जिसको अपने आप पर विश्वास होता है कि हम जीत सकते हैं। तो चूंकि इतनी महान विचार से इस बुक की शुरुआत करी गई है, तो मैं भी एक कोशिश करता हूँ, एक ऐसी कोशिश जो शायद हो सकता है कि इम्पॉसिबल हो, बट मैं इसको ठानता हूँ और कोशिश करूँगा कि इसको कवर किया जाए। आज जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ तो आज है 11 तारीख।
ग्यारह अक्टूबर है आज और इस बुक में टोटल 320 पेजेस हैं। टोटल 16 चैप्टर है, जिसमें कि मैंने अभी तक केवल फर्स्ट चैप्टर पढ़ा है, सेकेंड चैप्टर अभी मैं पढ़ रहा हूँ और मैं कोशिश करूँगा कि 20 तारीख तक आपके सामने इस पूरे बुक के बारे में एनालिसिस करके बता सकूँ। कहने का मतलब मैं 10 दिन का समय ले रहा हूँ और मैं कोशिश करूँगा कि इस 10 दिन के अंतर्गत में इस बुक में जितनी भी सारी बातें बताई गई है वो सब के सब मैं आपको भी बता सकूँ। यानी कि मैं इसको 10 दिन में पढ़ना चाहता हूँ और मैं ना केवल पढ़ना चाहता हूँ बल्कि इसको समझ करके आपको भी बताना चाहता हूँ। तो शायद ये मुश्किल हो सकती है कि 320 पेज और केवल 10 दिन का समय हो सकता है कि ना हो पाए, लेकिन जब इसकी शुरुआत इस सोच से होती है इस बुक की कि अगर आप ठान सकते हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं, तो मैं भी एक चीज़ ठान कर देखता हूँ और मैं देखता हूँ कि ऐसा कुछ हो भी सकता है या नहीं हो सकता है। मैं पूरी कोशिश करूँगा। बाकी अब देखते हैं, ये तो वक्त ही बताएगा कि मैं इस कोशिश में कामयाब हो पाऊँगा या फिर नहीं हो पाऊँगा। मैं पहले चैप्टर के बारे में आपके सामने यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। ये पहले चैप्टर में Napoleon Hill के बारे में यहाँ पर देखिए अब कहानी शुरुआत होती है। Napoleon Hill 20 साल तक इस किताब को लिखने में अपना समय लगाया। एक्चुअल में क्या हुआ था कि 1908 1908 के आसपास का जब समय चल रहा था तो अमेरिका में बहुत बुरी हालात थी। वहाँ पर इकोनॉमिकल क्राइसिस चल रहा था, मुश्किल हालात से अमेरिका गुजर रहा था। और उस दौरान अमेरिका का, अमेरिका में काम मिलना थोड़ा मुश्किल हो रहा था। Napoleon Hill उस टाइम में कोई काम नहीं करता था, उनको ना तो कोई जॉब थी ना उनके पास ज़्यादा पैसा था। ऐसे कंडीशन में उनको अपन, उनको एक जॉब करनी पड़ी। वो बॉब टेलर्स मैगज़ीन में एक जॉब पा लेते हैं, उसमें जॉब करने लग जाते हैं। उनको पैसा ज़्यादा नहीं मिलता था इस जॉब में काम करने के लिए, लेकिन हाँ उनको मौका मिलता था। मौका मिलता था बड़े-बड़े व्यक्तियों के साथ मिलने का। इसको कहा गया था कि आप जो है कहानी लिखिए बड़े-बड़े लोगों का, ताकि लोग उससे मोटिवेट हो सके। सबसे पहला व्यक्ति जिससे Napoleon Hill मिलते हैं वो था कार्नेगी।
उस टाइम का एंड्रयू कार्नेगी, उस टाइम के अमेरिका का, ना केवल अमेरिका की बल्कि पूरे दुनिया का सबसे अमीर आदमी था एंड्रयू कार्नेगी। उनसे जब हिल मिलता है तो वो एंड्रयू कार्नेगी के बारे में कुछ जानकारी पूछता है, उसके बारे में सक्सेस स्टोरी लिख रहा था ये, लिखना चाह रहा था ये, तो उस, उसके, उसे उसका इंटरव्यू लेता है ये। तीन घंटे की इंटरव्यू होती है एंड्रयू कार्नेगी के साथ और फाइनली निष्कर्ष ये निकलता है कि अभी बात ख़त्म नहीं हुई है। तो एंड्रयू कार्नेगी कहते हैं कि हिल, एक काम करो, तुम वीकेंड पे मेरे घर आ जाना। और ऐसा ही होता है, Napoleon Hill उसके घर चले जाते हैं। जब Napoleon Hill कार्नेगी के घर जाते हैं तो दोनों में बातें होती है। कार्नेगी Napoleon Hill से बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, उनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। कार्नेगी कहता है कि देखो हिल, आज तक क्या होते आया, ये सब बात के दौरान ही, बातचीत के दौरान ही हो रहा था कि कार्नेगी ने हिल से कहा कि देखो, आज तक दुनिया ट्रायल एंड एरर मेथड का इस्तेमाल कर रहा है, या तो वो जो मेथड का इस्तेमाल कर रहा है उनको नहीं पता है कि वो सक्सेस तक लेकर के जाएगी या फिर वो सक्सेस तक नहीं लेकर के जाएगी, लोगों को नहीं पता है। क्या हो कि अगर हम एक ऐसा बुक लिखे या फिर किसी तरीके से लोगों को ये बता सके कि राइट मेथड क्या है जिससे कोई भी लोग सक्सेस, सक्सेस प्राप्त कर सके, उनको पता चले कि हाँ इस रास्ते पे अगर कोई चल सकता है तो वो सक्सेस तक पहुंच सकता है, तो कैसा रहेगा। और ये भी तो बहुत गलत है ना कि आज इतनी हम आगे बढ़ चुके हैं हम इंसान, फिर भी हमें नहीं पता होगा कि सक्सेस तक जाने का क्या रास्ता है, तो फिर, तो फिर क्या फ़ायदा, इतना डेवलप होने का क्या फ़ायदा हम इंसानों का। हिल भी इस बात पर सहमत थे कि हाँ आप बात तो सही कह रहे हैं। कार्नेगी अपने बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि देखो हिल, हम चाहते हैं ना कि तुम पता लगाओ, उस सीक्रेट का पता लगाओ जिससे कि कोई भी व्यक्ति सक्सेस प्राप्त कर सके, कोई भी व्यक्ति सफल हो सके। और मुझे लगता है कि 20 साल लगेगा इस सीक्रेट को ढूंढने में, 20 साल का समय या फिर 20 से ज़्यादा समय भी लग सकता है, ऐसा कार्नेगी हिल से कहते हैं।
हिल कहता है कि ठीक है, मैं 20 साल मेहनत करने के लिए तैयार हूँ। कार्नेगी कहते हैं कि लेकिन एक शर्त है, इस काम को करने के बदले तुमको कुछ भी नहीं मिलेगा। हाँ, तुम्हारा कुछ खर्चा होगा कहीं जाने में, किसी से मिलना हो तो वो हम तुमको करवा देंगे, हम मिलवा देंगे, उनसे जाने का खर्चा, रहन सहन का खर्चा हम मैनेज करेंगे, लेकिन इस काम को करने के बदले तुमको कुछ भी नहीं मिलेगा। कार्नेगी के हिल कहता है कि ठीक है, मुझे कुछ चाहिए भी नहीं, मैं एक्सेप्ट करता हूँ। कहते हैं कि 29 सेकेंड में हिल ने उसके ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया था और उसके बाद कार्नेगी की मदद से 20 सालों तक बहुत सारे लोगों से हिल मिला। बड़े-बड़े नाम हैं, जैसे मैं कुछ नाम आपको बताता हूँ जिनसे हिल मिला था। एक बड़ा नाम है थॉमस अल्वा एडिसन का। आज पूरी दुनिया रात को भी दिन जैसा कर पा रही है। आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो इस टाइम में भी अभी रात है, लेकिन फिर भी मैं ये वीडियो इसलिए बना पा रहा हूँ क्योंकि बल्ब है और इस बल्ब को बनाने वाला एडिसन था। उस टाइम में एडिसन सबसे सक्सेसफुल लोगों में से एक था। हिल ने उनके साथ इंटरव्यू, उनका, उनके साथ रहा, उनके साथ कुछ समय बिताए हैं, फिर जाकर के उनसे रिलेटेड कुछ जो भी उन्होंने सीखा, उन उसके अंदर जो सीक्रेट बातें थी उनको इस बुक बुक में मेंशन किया गया है। और इस तरीके के टोटल 500 से ज़्यादा लोगों का मेंशन किया गया है इस बुक में। इस बुक को लिखने के लिए 500 से ज़्यादा लोगों, उस टाइम के जो सबसे ज़्यादा सफल लोग थे, उनसे मिला गया था। इन्हीं में से एक और व्यक्ति का मैं नाम बताता हूँ, जैसे कि आपने फोर्ड गाड़ी का तो नाम सुना ही होगा। तो उस फोर्ड गाड़ी को बनाने वाले व्यक्ति जो थे उनसे हिल मिलते हैं और बातचीत करते हैं, उन, उनके साथ समय बिताते हैं इस बुक को लिखने में, फिर जाकर के वो इस बुक को लिखते हैं। इसके अलावा आपने और भी कई नाम सुने होंगे, जैसे मैं आपको बताता हूँ कि आपने एक पेन सुना होगा, पार्कर पेन। पार्कर पेन बहुत ही महंगा आता है।
उस पेन को जिसने बनाया था वो बहुत ही सक्सेसफुल पीपल में से एक था। उसके साथ एंड्रू उसके साथ हिल ने समय बिताया और इस तरीके से सोचिए 500 से ज़्यादा लोग उस टाइम में जितने लगभग में जितने भी लोग सबसे ज़्यादा सफल लोग थे उन सब के साथ रहा, समय बिताया, तभी तो 20 साल का समय लगा है और इस किताब को लिखी गई है। बस इसीलिए ताकि लोगों को वो सीक्रेट बताया जा सके जिस सीक्रेट की वजह से आज बहुत सारे लोग सफल हैं। और अगर कोई व्यक्ति सफलता प्राप्त करना चाहता है और उसको नहीं पता है कि सफलता प्राप्त करने का क्या सीक्रेट है, तो वो ये जान सके, इसके लिए उन्होंने इस पर 20 साल की मेहनत करी और फिर जा कर के ये किताब को लिखी गई है। तो इस किताब को लिखने में 20 साल की मेहनत लगी थी और आज से 100 साल पहले लिखी गई थी और आज भी वो किताब चल रही है, जस्ट because कि उसमें लिखी गई बातें कहीं ना कहीं सच होंगी। अब ये जो दावा कर रहा है इस ये किताब ये किताब तो बहुत बड़ी बड़ी दावा कर रहा है। बाकी मैं बताता हूँ कि इसमें क्या दावे किए गए हैं और कितना सच और कितना झूठ, ये बात जानने के लिए तो आपको ये किताब पढ़नी ही होगी। इस किताब में कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति इस किताब में बताए हुए सीक्रेट का अपने ज़िंदगी में इस्तेमाल करता है तो वो डेफिनेटली सक्सेसफुल होगा। इसके लिए इसके ऑथर Napoleon Hill जो कहते हैं वो कहते हैं कि I have never known anyone who was inspired to use the Carnegie secret who did not achieve noteworthy success. On the other hand, I have never known any person to distinguish themselves or to accum- accumulate rise- riches of any consequence without possession of the secret. यहाँ पर मैं आपको इस लाइन का मतलब बताऊं उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि कार्नेगी सीक्रेट क्या है। ये जो मैं सीक्रेट की बात कर रहा हूं जो हर एक सक्सेसफुल लोगों के पास में होती है, जिसके बारे में कार्नेगी हिल को बताया करते थे, उसी सीक्रेट को, चूँकि इस बात का आइडिया कार्नेगी ने दिया था हिल को, इसलिए इस सीक्रेट को कार्नेगी सीक्रेट कहा जाता है, यानी वो सीक्रेट जो आपको सफलता तक लेकर के जा सकती है। Napoleon Hill जिन्होंने इस किताब को लिखा है, 20 सालों के एक्सपीरियंस के बाद उन्होंने ये कहा कि मैंने आज तक ऐसा कोई इंसान नहीं देखा जो कार्नेगी सीक्रेट का इस्तेमाल करता है और वो सफल, कार्नेगी सीक्रेट का इस्तेमाल किया है और वो सफल नहीं है। ऐसा कहने का मतलब ये है कि जो भी Napoleon Hill ये कहना चाहते हैं कि जो भी कार्नेगी सीक्रेट का इस्तेमाल करता है वो सफल डेफिनेटली होता है। और इसी का रिवर्स करके वो फिर से इसी बात को कहते हैं कि जितने भी सारे सक्सेसफुल लोग हैं, ऐसा मैंने एक भी सक्सेसफुल लोग नहीं देखा जो इन सीक्रेट को फॉलो नहीं करते। यानी इस बुक में बताई हुई सीक्रेट बातों को हर एक सक्सेसफुल लोग फॉलो करते हैं और जो फॉलो करते हैं वो डेफिनेटली सक्सेसफुल हो जाते हैं। और इसमें कहा गया है कि लाखों लोगों ने इस बुक को यूज किया है और वो सभी के सभी व्यक्ति सफल हुए हैं जो इस बुक को, बुक के सीक्रेट को माना है। एक बार कार्नेगी से पूछा गया था कि आप ये कैसे दावा कर सकते हैं कि इस बुक को पढ़ने वाला व्यक्ति सफल ही बनेगा, वो अमीर ही हो जाएगा। तो कार्नेगी इसके लिए एक एग्जाम्पल देते हैं कि देखो, एक एक लड़का है, उन्होंने उसका नाम भी बताया था, फ़िलहाल मेरे माइंड में नहीं आ रहा है, तो बेसिकली मैं कहानी बता रहा हूँ। उन्होंने कहा था कि एक लड़का है, उन्होंने इस बुक में लिखे हुए सिद्धांतों को फॉलो किया और उस टाइम पर उन्होंने तीन चार मिलियन डॉलर कमाए थे, दो तीन ऐसा ही कुछ मिलियन डॉलर था। और आज के समय में वो बीस तीस मिलियन डॉलर रुपया हो चुका है। आज के समय में इनफैक्ट इनसे ज़्यादा ही हो चुका है। वो ऐसा बोलते हैं और कहते हैं कि अगर आप इस पे ट्रस्ट कर लेते हैं और इसमें बताए गए नियमों को मान लेते हैं तो विश्वास मानिए कि आप भी वो पा सकते हैं जो आप पाना चाहते हैं। इस बुक में बताई गई है कि जैसे आप कोई मोटिवेशनल स्पीकर को सुनते हैं तो कोई भी लेक्चर आप सुनते हैं तो आप मोटिवेट हो जाते हैं, लेकिन इस बुक को अगर आपको रियल मायने में समझना है, ये इसका क्या थीम है, क्या ये कहना चाहता है, तो इस बुक को आपको थ्रूली एक एक चैप्टर से होकर के पढ़ना चाहिए। इसमें कहा गया है कि इस बुक का हर एक वर्ड इंपॉर्टेंट है अपने आप में, आपको कोई वर्ड भी नहीं छोड़नी है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस बुक से जितने भी सारी चीज़ें मैं सीखा सीखा हूँ वो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इसके बाद इस बुक के लास्ट, जब ये पहला चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, ये पहला चैप्टर बस एक इंट्रोडक्शन था कि ये किताबें कैसी लिखी गई थी, किताब को किस तरीके से पढ़ना था, किताब क्या दावा करता है, और फिर ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाता है। यानी एक्चुअल में किताब जो कहना चाहता है वो हमें पहले चैप्टर में नहीं बताया गया है, हमें आगे आने वाले चैप्टर में हमें बताया जाएगा वो सीक्रेट की बात है। सीक्रेट की एक भी, कोई भी सीक्रेट पहले चैप्टर में नहीं बताया गया है। पहले चैप्टर में ये बता दिया गया है कि हर चैप्टर में आपको कोई ना कोई सीक्रेट बताया जाएगा। बाकी इस ये chapter just as a introduction था। और जब ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है तो फिर इसमें कहा जाता है कि बोथ पॉवर्टी एंड रिचेज, जैसा कि हर एक चैप्टर के लास्ट में एक कोटेशन दिया हुआ है जो कि बहुत ही बेहतरीन कोटेशन होती है, और एग्जैक्टली यही कोटेशन इस बुक के इंट्रोडक्शन में भी लिखा हुआ है, जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। Both poverty and riches are the offspring of thought. अमीरी और गरीबी दोनों सोच के उपज हैं। कहने का तात्पर्य इस बात से है कि अगर आप सोच लें तो आप अमीर हो सकते हैं और अगर आप सोच लें तो आप गरीब भी हो सकते हैं। जंग के मैदान में वो योद्धा जीतता है जिसको अपने आप पर विश्वास होता है कि हम जीत सकते हैं। और अगर आप लायक भी हैं और फिर भी आपको विश्वास नहीं है कि मैं जीत सकता हूं, तो विश्वास मानिए कि आप जीत नहीं सकते। एक बहुत ही बेहतरीन सा एग्जाम्पल जो नेचर हमें देता है कि एक हाथी को एक पतली सी रस्सी से बांधा जाता है, एक बड़े हाथी को पतली सी रस्सी से। अब आप सोचिए कि क्या उस हाथी में इतनी काबिलियत नहीं है कि वो एक रस्सी को तोड़ सके? बिल्कुल काबिलियत है, वो तो मोटी-मोटी रस्सियों को भी तोड़ सकता है, पतली सी रस्सी तो उसके लिए मामूली सी बात है। आपको पता है कि वो हाथी उस रस्सी को क्यों तोड़ने की कोशिश नहीं करता? क्योंकि उसको विश्वास ही नहीं है कि मैं इसको तोड़ सकता हूँ, मेरे अंदर इतनी ताकत है कि मैं इसको तोड़ सकता हूँ, उसको अपने आप पर विश्वास ही नहीं है। बचपन में जब वो छोटी रस्सी से बांधा गया था तो उन्होंने कोशिश की थी इसको तोड़ा जाए, कि मैं इसको तोड़ दूं, और जब फाइनली उससे नहीं टूटता है तो वो छोड़ देता है, वो हार मान लेता है और वो ये समझ बैठता है कि ये रस्सी बहुत मजबूत है और इसको तोड़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, ये हमसे नहीं टूटेगा। और वो कभी कोशिश ही नहीं करता, वो बड़ा हो जाता है और कभी कोशिश नहीं करता कि हम इसको तोड़ भी सकते हैं, जबकि वो बड़ा होने पर बहुत शक्तिशाली हो चुका होता है। लेकिन उसके मन में जो वो बैठा लिया है कि मैं जीत नहीं सकता हूँ, वो सोच उसको जीतने से रोक देता है। तो ये डिफरेंस है कि वो क्यों उस रस्सी को नहीं तोड़ पा रहा है।
तो इसीलिए कहा गया है कि अगर आप सोच लेते हैं तो आप वो पा सकते हैं जो आप पाना चाहते हैं, और अगर आप सोच लेते हैं तो आप वो खो भी सकते हैं जो आपने सोचा था कि ये तो हमसे नहीं हो पाएगा। इसी के साथ हमारा पहला चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट होता है। मैंने पहले चैप्टर को पढ़ा, मैंने दूसरे चैप्टर के भी कुछ पार्ट को पढ़े हैं जिसमें इसी थॉट के ऊपर कुछ बातें कही गई है, जैसे थॉट्स आर थिंग्स। ये तो एक हमने नेचर से एग्जाम्पल देखा, इंसानों में भी कई एग्जाम्पल मिले हैं जहाँ पर ये देखा गया है कि इंसानों ने सोचा तो वो वो कर दिखाया जो वो करना चाहता था। बिहार के जीतन राम मांझी का नाम तो आपने सुना ही होगा। छेनी हथौड़े से पत्थर को काट करके रास्ता बना दिया, 22 किलोमीटर का रास्ता। अब आप सोच सकते हैं कि एक इंसान जो कोई सोच नहीं सकता है, वो वो सोच लिया तो वो कर दिया। तो ऐसा ही एक एग्जाम्पल एक स्टोरी के माध्यम से बता, बताया जा रहा है हमें। और एक होता है ना फिक्शनल स्टोरी। मैं अब आपको सेकेंड चैप्टर की कुछ बातों को बता देता हूँ जहाँ तक मैंने पढ़ा है। बाकी कल मैं जितना पढ़ूँगा फिर वो मैं आपको बताऊँगा। कोशिश करूँगा कि 20 तारीख तक आपको ये पूरी बुक की समरी मैं आपको बता सकूँ। जो भी मैं सीखता हूँ वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। यहाँ पर अब हम दूसरे चैप्टर पर आ चुके हैं कि एक इंसान था, उसका नाम था बर्न्स, एडविन सी बर्न्स नाम था उसका। अब जब आप इसकी कहानी सुनेंगे तो आपको बड़ा आश्चर्य लगेगा। ये, ये जो लड़का था एडविन सी बर्न्स, ये सोच रहा था कि मुझे थॉमस अल्वा एडिसन के साथ काम करना है। हाँ, तो मैं बता रहा था कि एक होता है फिक्शनल स्टोरी, मैं कहानी पर वापस से आता हूँ, उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि एक होता है फिक्शनल स्टोरी, एक होता है रियल स्टोरी। एक होता है कि मन ग्रंथ हम कुछ भी गढ़ लिए मन में और वही कहानी सुना दिए, और एक होता है रियल कहानी, कोई करके दिखाता है जो वास्तविकता होती है। तो एक फिक्शनल स्टोरी में उतनी ज़्यादा हमें उससे हम ज़्यादा इंस्पायर नहीं हो पाते हैं, लेकिन जब कोई रियल में कुछ कर दिखाता है तब जो हम सीखते हैं, तब जो हम जानते हैं, वो बहुत ही गजब का होता है, वो बहुत ही चौंकाने जैसा होता है, और उनसे जो सीखने को मिलती है वो बहुत बड़ी सीख होती है। तो यहाँ पर मैं जो कहानी बता रहा हूँ ये रियल कहानी है, कोई मन ग्रंथ कहानी नहीं है।
एक लड़का था एडविन सी बर्न्स, इसकी सोच तो बड़ी थी पर दो समस्या थी। इसका सोच था कि मुझे थॉमस अल्वा एडिसन के साथ काम करना है। अब काम करने का उसका मतलब ये था कि मुझे उसके साथ बिजनेस करना है। थॉमस अल्वा एडिसन जिन्होंने बल्ब बनाया, रात को भी दिन बनाने का सपना दिखाया और करके दिखाया, जो जिन्होंने कई आविष्कार किए, कई अविश्वसनीय आविष्कार किए, उसके वो व्यक्ति उस टाइम तक इतना सफल हो चुका था, एडिसन, एडिसन इतना सफल हो चुका था कि उसके अंडर काम करना भी एक बहुत बड़ी बात थी। और ये लड़का बर्न्स सोच रहा है कि मुझे उसके साथ बिजनेस करना है। ये बहुत बड़ी सोच हो गई। क्यों? क्योंकि दो कारण से। पहला, ये एडिसन, एडिसन से कभी मिला ही नहीं था और एडिसन इसको जानता भी नहीं था। और दूसरा ये कि इसके पास इतना पैसा भी नहीं था कि ये एडिसन तक पहुंच सके, ट्रेन पकड़ के ये एडिसन तक जा सके, इतना रुपया भी इसके पास नहीं था। और इसकी ख्वाहिश थी कि मुझे एडिसन के साथ बिजनेस करना है। अब ये जो बात है ना कि इतना पैसा भी नहीं है, आप जानते भी नहीं हो। आप सोच लीजिए कि अगर मान लीजिए कि अभी आपको भारत के बहुत बड़े बिजनेसमैन, कोई एक, एक एग्जांपल के लिए मान लीजिए आपको अंबानी जैसे बड़े बिजनेस के साथ आपने सोच रखा है कि मुझे उसके साथ बिजनेस करना है, उसके साथ पार्टनरशिप करके बिजनेस करनी है, और आप जो है आपके पास पैसा भी नहीं है कि आप वहाँ तक पहुँच सके, वहाँ तक जाने के लिए आपको पैसा नहीं है और आपने इतनी बड़ी सोच बना रखी है, तो बहुत लोगों के लिए ये एक बस एक ख्वाब सा रह जाएगा और वो कभी इसके लिए शायद मेहनत भी ना करें। लेकिन बांस के अंदर जो डिजायर थी, जो इच्छा था, वो ऑर्डिनरी नहीं थी, सामान्य नहीं था। जब वो रात में सोता था तो उसको नींद नहीं आती थी। वो सोच रहा था कि मैं क्या चाहता हूँ और मैं क्या कर रहा हूँ। फाइनली क्या हुआ कि जब साइकोलॉजिस्ट तो ऐसा कहते हैं कि जब आपकी सोच आपके दिमाग पर भारी पड़ने लग जाता है, जब आपकी सोच आप पर हावी होने लग जाता है, तब आपके एक्शन में वो सोच दिखने लग जाता है। अगर आप किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं, किसी चीज़ से प्रभावित हो चुके हैं, तो आप ऑब्जर्व करिएगा कि आपके एक्शन में भी वो चीज़ें आ जाती हैं।
तो वैसे ही अब जब ये एडिशन से, एडिशन के साथ काम करने के बारे में सोच रहा है तो इसके माइंड में वही चीज़ें बार बार आ रही थी, बहुत बेचैन हो रहा था ये, और इसके एक्शन में भी वो आ गया। इन्होंने क्या किया कि बिना टिकट कटाए हुए ट्रेन पे चढ़, ट्रेन ट्रेन में चढ़ गया और एडिसन के पास न्यू जर्सी तक पहुंच गया। न्यू जर्सी में वहाँ उसका लैब था, तो वहाँ तक लेबोरेटरी तक ये पहुँच गया और कहा कि सर मैं यहाँ बिजनेस करने के लिए आपके साथ आया था। एडिसन उसको पहली मुलाकात में बहुत बड़ा ऑफ़र तो नहीं देते, बट उसको अपने अंडर काम करने का एक मौका दे देते हैं कि चलो ठीक है, तुम मेरे अंडर काम कर सकते हो। एडिसन के लिए वो बहुत ज़्यादा काम का तो नहीं था, लेकिन बर्न्स के लिए वो बहुत काम का था, क्योंकि कम से कम वो वहाँ तो आ चुका था जहाँ तक वो पहुँचना चाहता था, सॉरी जहाँ तक वो, जहाँ से वो आगे के सफ़र को तय कर सकता था। तो यहाँ पर अब वो सोच रहा था कि चलो कुछ नहीं से तो कुछ बेहतर, पहले तो कुछ भी नहीं था, अब तो कुछ है। पहले मौका में उसको बिजनेस करने का तो मौका नहीं मिला, लेकिन उसके बाद समय बीतते चले गया, कई महीने, कहते हैं कि कई महीने बीत गए, ऐसा एक भी मौका बर्न्स को नहीं मिला जिससे वो ये एडिसन को बता सके कि वो उनके साथ बिजनेस करना चाहता है। कोई मौका मिलेगा तब तो वो कह पाएगा, तभी तो वो साबित कर पाएगा कि वो लायक है। ऐसा कोई उनको मौका ही नहीं मिला। पर मौक़ों की ना बहुत ही ख़ास बात होती है, वो किस रूप में कब आपके सामने किस तरीके से प्रकट हो जाए इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। वो किसी भी रूप में आपके सामने आ सकते। कई बार वो हार के रूप में आ जाती है, कई बार वो पिछले दरवाजे से आ जाती है। तो मौके को इस वजह से बहुत सारे लोग पहचानने में भूल कर बैठते हैं। एडमंड सी बर्न्स उनमें से नहीं था। जब इनको मौका मिला तो इसने मौके को पहचाना। थॉमस अल्वा एडिसन उस टाइम में एक आविष्कार किया था। उस आविष्कार का नाम था एडिसन डिक्टेटिंग मशीन। उन्होंने इस मशीन को बना तो लिया था, लेकिन एडिसन के सेल्समैन इसको बेचने को तैयार नहीं थे। उनका कहना था कि इसको बेचने में बहुत मेहनत लगेगी। सब लोग पीछे हट रहे थे, लेकिन एक व्यक्ति तब एक व्यक्ति के माइंड में आया, this is the right opportunity, ये सही मौका है अपने आप को साबित करने का। बर्न्स आगे जाते हैं, एडिसन के पास जाते हैं और कहते हैं कि सर मैं बेचना चाहता हूँ, मुझे मौका दीजिए। एडिसन ने कहा कि ठीक है, अगर तुम बेचना चाहते हो तो ठीक है बेचो। उसको भी पता था कि यहाँ पर कोई इस मशीन को तो अच्छे तरीके से नहीं बेच पाएगा, बहुत ही मुश्किल लगेगी। लेकिन बर्न्स ने उसको इतनी बेहतरीन तरीके से बेचा कि एडिसन ने पूरे देश भर में बेचने का उसको ठेका ही दे दिया कि तुम ही जाकर के पूरे देश में बेचो। और बर्न्स उसको बेचा और इस तरीके से उसने एडिसन के साथ बिजनेस करना चालू कर दिया। तो एक सोच, अगर आप सोच लें तो आप वो पा सकते हैं जो आप पाना चाहते हैं, आप सक्सेस प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इस बुक में इस सेकेंड चैप्टर के शुरुआत में कुछ और भी बातें कही गई हैं, मैं आपको पढ़ कर के सुनाता हूँ। कहा गया है, ट्रूली थॉट्स आर थिंग्स, सोच कुछ चीज़ होती है, एंड पावरफुल थिंग्स, बहुत शक्तिशाली चीज़ होती है, when they are mixed with definiteness of purpose, persistence and a burning desire for their translation into riches or other material objects. तो कहा गया है कि सोच बहुत ही शक्तिशाली चीज़ है उस चीज़ को हासिल करने के लिए जो चीज़ आप चाहते हैं, लेकिन आपकी सोच में तीन चीज़ें होनी चाहिए फिर जाकर के ऐसा होता है। सबसे पहला, आपका, आपके सोच में एक डेफिनेट पर्पस होना चाहिए, एक निश्चित उद्देश्य होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने सोच लिया और उसका उद्देश्य ही कुछ नहीं है, कभी ये सोच रहे हैं कभी वो सोच रहे हैं। एक डेफिनेट उद्देश्य होनी चाहिए, उसमें परसिस्टेंस होनी चाहिए। दूसरी बात, उसमें परसिस्टे-, परसिस्टेंस होनी चाहिए, दृढ़ता होनी चाहिए। बर्न्स को, बर्न्स ने कभी ये नहीं सोचा कि चलो कुछ नहीं तो हमको दूसरा कोई सेल्समैन की नौकरी मिल जाएगी, कोई और जॉब कर लेंगे। उसने सोचा, कई महीने उसके बीत गए थे, फिर भी उसने सोचा कि मैं यहाँ एडिसन के साथ काम करने आया हूँ, उसके साथ बिजनेस करने आया हूँ, और जब तक मुझे ये मौका नहीं मिलता है तब तक मैं इसको करता रहूँगा। उसने अपने आप से कहा था कि मेरी पूरी ज़िंदगी बीत जाए लेकिन मैं इस काम को करूँगा। मैं जब तक ये हासिल नहीं कर लेता, जब तक उसके साथ बिजनेस नहीं कर लेता, तब तक मैं यहाँ से लौट करके नहीं जाऊँगा। इसके साथ साथ तीसरी बातें जो होनी चाहिए वो बर्निंग डिज़ायर होनी चाहिए, अंदर से वो इच्छा आनी चाहिए, दिल से निकली हुई वो इच्छा होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि मुरझी हुई इच्छा है और इस तरीके की इच्छा से आपकी सोच सफलता प्राप्त नहीं कर सकती। तो अगर आपके सोच में ये तीनों चीज़ है तो आप डेफिनेटली सक्सेस प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़, सबसे पहली चीज़ एक डेफिनेट पर्पस होना चाहिए। दूसरी चीज़ परसिस्टेंस होनी चाहिए, दृढ़ता होनी चाहिए, जिद होनी चाहिए, और तीसरी चीज़ की बर्निंग डिज़ायर होनी चाहिए आपकी सोच में। अगर ये सारी चीज़ें मौजूद है तो आप डेफिनेटली सक्सेस हो सकते हैं। बर्न्स की कहानी से ये चीज़ें साबित हो रही है। एडिसन इसी बर्न्स के बारे में बाद में कई वर्षों के बाद ऐसा कहते हैं कि जब वो आया था, एडिसन कहते हैं कि जब बर्न्स आया था मेरे सामने तो एक साधारण सा इंसान के रूप में था, लेकिन उसके चेहरे पर एक गजब की झलक थी। एडिसन कहते हैं कि उनके चेहरे से पता चल रहा था कि वो जिस चीज़ के लिए आया है उसके लिए पक्का इरादा करके आया है। तो जिद थी उनमें, एक डेफिनेट पर्पस था उनमें। जिद इसलिए क्योंकि वो दूसरा काम भी ढूंढ सकता था, क्योंकि उनको कोई ऐसा मौका ही नहीं दिख रहा था। वहाँ पर कई महीने बीत गए थे, फिर भी उन्होंने जिद रखी कि मेरे को ये करना है, मतलब करना है। एक डेफिनेट पर्पस के साथ गया था। और सबसे बड़ी बात कि वो इच्छा अंदर से आई थी, बर्निंग डिजायर होनी चाहिए। और फाइनली उस बांस ने वो कर दिखाया जो वो करना चाहते थे। अब मैं यहीं तक अभी कहानी अभी तक मैंने पढ़ा था, ये बहुत ही इंस्पायरिंग थी मेरे लिए। आशा है कि आपको भी ये इंस्पायर किया होगा। अगर आप भी अपने रीडिंग स्किल को यहाँ पर बढ़ाना चाहते हैं, मोटिवेट होना चाहते हैं, तो एक होता है कि आप कोई यूट्यूब का कोई वीडियो लेक्चर दे सकते हैं। विश्वास मानिए कि वो दो मिनट से तीन मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन दिन से ज़्यादा आपका नहीं चलेगा। लेकिन अगर आप किसी एक किताब को पढ़ते हैं तो ये वहाँ आपको मोटिवेशन देगा जहाँ आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो मुझे आशा है कि ये आपको बहुत अच्छी लगी होगी और अगर आपको ये किताब पसंद आती है तो आप ख़रीद भी सकते हैं, इसको पढ़ भी सकते हैं। आपकी इससे रीडिंग स्किल महसूस बढ़ेगी, इसकी, इससे आपकी रीडिंग स्किल बढ़ेगी, सोचने की क्षमता बढ़ेगी और मोटिवेशन भी मिलेगा। और अगर आप नहीं भी खरीद सकते हैं तो कोई दिक्कत का बात नहीं है, ऑनलाइन पीडीएफ इसके मिलते हैं, फ्री में ही मिल जाएंगे आपको। अगर आप थोड़ा सा सर्च करें तो आपको फ्री में ही मिल जाएगा। और मैं आपको इसके, इनसे जो भी मैं आपको जो मैं इनसे सीखूंगा वो मैं आपको बताऊंगा। और जैसा कि मेरा टारगेट है कि 20 तारीख तक इसको ख़त्म कर देना है, 20 तारीख तक आप तक इस चीज़ को प्रेजेंट कर देना है। आज जब मैं इसको बना रहा हूँ तो 11 तारीख है, रात का समय हो रहा है, लगभग 12 बजने वाले हैं। और बारह, बारह तारीख को आप तक ये वीडियो अवेलेबल हो चुकी होगी। और 20 तारीख तक मैं, मैं ये कोशिश करूँगा कि सारी की सारी वीडियो इस बुक से जो भी मैं सीखूँगा वो सब कुछ आप तक अवेलेबल करवा सकूँ। मुझे नहीं पता कि वीडियो कितना लंबा जाएगा, बट जितना भी मैं सीखूँगा उसको बनाने की, उसको बताने की अच्छे से अच्छे तरीके से जितना हमसे हो सकता है उससे थोड़ा ज़्यादा कोशिश करूँगा कि मैं आपको बता सकूं, ताकि आपको भी अच्छा लग सके और आप इन बातों की गहराई को समझ सकें।
कि फाइनली अब मैं वो सारी बातों को बताने जा रहा हूँ जो इस पूरे जितनी भी सारी बा-, मैंने बातें कही उनसे सीखने वाली बात ही थी। सबसे पहली बात कि कोई इंसान अमीर बनेगा या गरीब, ये उसकी सोच पे निर्भर करता है। अगर आप सोच सकते हैं तो आप अमीर बन सकते हैं, और अगर आप सोच सकते हैं तो आप गरीब भी बन सकते हैं। तो अपनी सोच को बड़ा करिए, अमीर बनने की तरफ अपनी सोच रखिए। दूसरी बात कि सोचने का मतलब केवल सोचना नहीं होता है, सोचने का मतलब होता है कि उसमें तीन चीज़ें होनी चाहिए। सबसे पहला डेफिनेट पर्पस होना चाहिए, दूसरा परसिस्टेंस होनी चाहिए, जिद होनी चाहिए, परसिस्टेंस मतलब जिद होनी चाहिए, अटलता होनी चाहिए, और तीसरा बर्निंग डिजायर होनी चाहिए। और हमने इस चैप्टर से ये सीखा कि कोई इंसान एक ही स्थिति में इसलिए रह जाता है क्योंकि अपनी सोच को वो बड़ा नहीं कर पाता है। उसकी सोच जो बन चुकी है उसको वो बड़ा करना नहीं चाहता है, जिस वजह से आज वो जो सोच रहा है, जिस तरीके से उनकी सोच है, जिस तरीके से वो आज रह रहा है, उसी तरीके के वातावरण में वो रह जाता है, उसकी स्थिति वैसी ही ज़िंदगी भर बनी रह जाती है। तो आपको भी अगर अपनी स्थिति में सुधार लानी है, आज आप जो हैं उनसे आपको बेहतर बनना है, तो विश्वास मानिए कि आपको अपनी सोच को बढ़ानी ही चाहिए। जितनी सोच को आप बड़ा करेंगे आप उतने ही ज़्यादा सफल होंगे। ऐसा मैं नहीं कर रहा, ऐसा तो मैं, ऐसा तो बुकों में लिखा हुआ है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो फिर मैं आपको बताऊंगा आगे अगले वीडियो में इसके आगे की बातें, जितना मैं कल पढ़ पाऊँगा उतनी बताने की कोशिश करूँगा। जितनी भी सारी मैंने बातें पढ़ी थी वो मैंने आपको बता दी है। अब मैं आपको यहाँ पर कुछ लिख भी देता हूँ, कुछ विचार। जैसे यहाँ पर सबसे पहला था, both poverty and riches are the offspring of thought. Both poverty and riches are the offspring of thought.
इसका मतलब ये हुआ कि दोनों अमीरी और गरीबी सोच के उपज है। कहने का तात्पर्य इस बात से कि अगर आप सोच सकते हैं तो आप अमीर बन सकते हैं, और अगर आप सोच सकते हैं तो आप गरीब भी बन सकते हैं। तो सोचना, आप क्या सोच रहे हैं ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। लेकिन अगर आप सफल होना चाहते हैं तो आपके सोच में तीन चीज़ें होनी ही चाहिए। आपके थॉट में सबसे पहली चीज़ जो होनी चाहिए वो है डेफिनिट पर्पस। डेफिनिट पर्पस, एक निश्चित उद्देश्य होनी चाहिए। दूसरी चीज, आपकी सोच में परसिस्टेंस होनी चाहिए, जिद होनी चाहिए, अटलता होनी चाहिए, अटलता होनी चाहिए, दृढ़ता होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि थोड़ी सी असफलता मिली और हार गए, अब, अब मेरा मन करता है कि अब हम कुछ और करेंगे, इस तरीके की सोच बिल्कुल नहीं रखनी है। और तीसरी चीज़, बर्निंग डिज़ायर होनी चाहिए। Burning desire, desire, burning desire मतलब, डिजायर का मतलब होता है इच्छा, बर्निंग डिजायर मतलब ज्वलनशील इच्छा, एक जिंदा इच्छा होना चाहिए, मरा हुआ इच्छा नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप में होनी चाहिए। और इसमें एक और बातें कही गई थी, वो मैं आपको बता देता हूँ। महत्वपूर्ण बात, एक और थॉट यहाँ पर दिया गया, neglecting to broaden, neglecting to broaden their view has kept some people doing one thing all their lives. इस लाइन का मतलब ये हुआ कि नेग्लेक्ट मतलब मना कर देना, टू ब्रॉडन देयर व्यू, देखूं मैं तुम्हें देखूं या कुदरत के नज़ारे, मुश्किलों में है ये दिल मेरा। माफ़ी चाहेंगे दोस्तों, लेकिन लाइन कट गई थी, जिस वजह से अभी हमको लगभग डेढ़ घंटे का इंतज़ार करना पड़ा है और फिर जा कर के अब ये लाइन आई है और तब मैं जा कर के अब ये वीडियो बनाना चालू कर रहा हूँ। मैं बता रहा था कि इस लाइन का मतलब क्या है। Neglecting to the broaden their view has kept some people doing one thing all their lives. वैसे तो मैंने आपके, आपको इसका मीनिंग बता दिया है, इसका तात्पर्य किस बात से है। वैसे इसको हम एक बार समझ लेते हैं कि line by line, word by word समझने की कोशिश करते हैं क्या कह रहा है। कहा जा रहा है neglecting to broaden their view, मतलब नेगलेक्ट का मतलब होता है कि मना कर देना। टू ब्रॉडन देयर व्यू, कोई अपने दृष्टिकोण को बढ़ाने से, ब्रॉड करने से, बड़ा करने से मना कर देता है। हैज़ केप्ट सम पीपल, और इस वजह से कुछ लोग doing one thing all their lives, पूरे ज़िंदगी भर, ऑल their lives, पूरे ज़िंदगी भर वो एक ही तरह की चीज़ें, डूइंग वन थिंग, एक ही तरह की चीज़ें वो ज़िंदगी भर करते रह जाते हैं। जो लोग अपनी सोच को बड़ा करने से मना कर देते हैं वो ज़िंदगी भर एक ही जैसे चीज़ों को करते रह जाते हैं। ये तीन विचार जो मैंने आपको बताए, यही तीन विचार के बारे में इस पूरे चैप्टर में अभी तक में मैंने आपको जो कुछ भी बताया है, इसी के इर्द गिर्द सारी चीज़ें चल रही हैं। अगर आपने ये सारी चीज़ें समझ ली और जो मैंने आपको कहानी बताया था Napoleon Hill की कहानी, कि उन्होंने क्यों इस बुक को, कैसे उन्होंने इस बुक को लिखना, लिखने की शुरुआत करी थी, और दूसरी कहानी जो मैंने बांस की सुनाई थी कि उसने सोचा था तो उसने वो पा लिया जो वो पाना चाहता था। तो सोच में बहुत शक्ति होती है, तो आप स-, कम से कम पहले शुरुआत तो करिए, सोचिए कि आपको क्या चाहिए। बहुत सारे लोग तो सोच भी नहीं रहे हैं, उन्हें सोचने में भी पैसा लग रहा है। तो सबसे पहले आप सोचिए, सोचिए और स-, आपकी सोच में कोशिश करिए कि ये तीन चीज़ें आए, एक डेफिनेट पर्पस हो, परसिस्टेंस हो, जिद हो उसमें, और बर्निंग डिज़ायर होनी चाहिए। इतनी सारी बातें अगर आपको समझ में आई है तो मुझे खुशी है कि मैं वो समझा पाने में सक्सेसफुल हो पाया जो मैं समझाना चाहता था। इसके आगे मैं और भी बातों को बताऊंगा इस बुक से रिलेटेड। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। फिर होगी हमारी मुलाकात अगले वीडियो में इससे आगे के टॉपिक के साथ। तब तक बने रहिए आप हमारे साथ। अब हम करते हैं इस वीडियो का एंड। जय हिंद।